हेलो डियर स्टूडेंट, हम स्टडी कर रहे हैं general science as well as physics, और आज का हमारा जो टॉपिक है वह है zero error on vernier caliper. Vernier caliper में जीरो एरर क्या होता है इसके बारे में स्टडी करेंगे। लास्ट वीडियो में हमने vernier caliper क्या है, उसका Measurement कैसे किया जाता है और उसमें उसके यूजेस क्या है, इसके बारे में हमने स्टडी किया था। आज का हमारा जो टॉपिक है वह है zero error on vernier caliper. So vernier caliper में जीरो एरर क्या होता है? vernier caliper में जीरो एरर उसे कहते हैं जब मेन स्केल और वर्नियर स्केल का जीरो अगर कॉन्साइड नहीं करे बिफोर Measurement तो उसे कहेंगे zero error on vernier caliper. इसे समझ सकते हैं, इसके लिए हमने ड्रा किया है एक मेन स्केल एक वर्नियर स्केल। अब ये हम मेन स्केल का रीडिंग ले रहे हैं, मेन स्केल का डिवीजन जो ले रहे हैं और इसे यूनिट भी कहेंगे। सो ये हमारा डिवीजन, जनरली जो मेन स्केल का डिवीजन होता है वह सीएम में होता है और ये वर्नियर स्केल का डिवीजन। सो ये दोनों का डिवीजन देखिए, जीरो एक दूसरे को कोइंसाइड नहीं कर रहे हैं, तो ये हमारे हो गए zero error. यही हमारा हो गया zero error. जो देखिए यो दोनों स्केल का जो जीरो है वह एक दूसरे के कोइंसाइड नहीं कर रहा है, एक दूसरे को कोइंसाइड नहीं कर रहा है, तो ये हमारा हो गया zero error. So zero error क्या है कि when the zero of main scale और when the zero of vernier scale and zero of main scale do not coincide, then the instrument is said to have a zero error. जब vernier scale and main scale दोनों का जीरो कोइंसाइड नहीं करता है बिफोर Measurement, ये याद रखिए कि ये बिफोर Measurement होगा, तो ये दोनों का जीरो अगर कोइंसाइड नहीं करता है तो इसे कहते हैं कि उस इंस्ट्रूमेंट में जीरो एरर पाया गया है। When zero of vernier scale and zero of main scale do not coincide, then the instrument is said to have a zero error. अब zero error कितने टाइप से होते हैं? zero error हमारे दो टाइप से होते हैं। There are two types of zero error. दो टाइप के जीरो एरर होते हैं। एक होता है Positive zero error और एक हमारा होता है वह है negative zero error. So positive zero error क्या है? Positive zero error क्या है? तो positive zero error Positive zero error कब होगा? जब हमारा मेन स्केल का जीरो, ठीक है, मेन स्केल का जीरो और वर्नियर स्केल का जीरो, ठीक है, मेन स्केल का जीरो एंड वर्नियर स्केल का जीरो एक दूसरे को कोइंसाइड नहीं करेगा, लेकिन जो वर्नियर स्केल का जीरो जो है वह मेन स्केल के जीरो के राइट साइड हो, ठीक है, तो उस स्थिति में हम कहेंगे कि ये हमारा Positive zero error है। When the zero of vernier scale is on the right side of the zero of main scale, जब वर्नियर स्केल का जीरो मेन स्केल के जीरो के राइट साइड हो, स्टार्टिंग बिफोर स्टार्टिंग जो बिफोर Measurement, तो उसे हम कहते हैं Positive zero error. इसे आप सिंपली समझ सकते हैं कि हमारा जो वर्नियर स्केल का जीरो है वह मेन स्केल के जीरो के बाद होगा, ठीक है। यहाँ पे एक डायग्राम से आप देख सकते हैं, ये हमारा मेन स्केल हो गया और इस पे हम डिवीजन लेते हैं, ये जीरो से स्टार्ट है। जनरली आपको जीरो पे फोकस करना है, हम ये समझने के लिए हम डिवीजन ले रहे हैं। तो जेन ये वन सी एम हो गया, आगे टू सी एम जाएगा, इसी टाइप से जाएगा ये मेन स्केल। अब इसमें वर्नियर स्केल, तो वर्नियर स्केल देखिए, वर्नियर स्केल ये हमारा वर्नियर स्केल हो गया और इसका डिवीजन, तो इसका डिवीजन हम लेंगे जीरो के जस्ट बाद, जीरो के जस्ट बाद, देखिए जस्ट बाद हमारा स्टार्ट हुआ है वर्नियर स्केल का डिवीजन, ठीक है। सो जीरो, दोनों जीरो के बीच में ये जो गैप है, ये जो गैप है ये हमारा कहलाएगा Positive zero error, ये हमारा कहलाएगा Positive zero error. यानी कि जो मेन स्केल का जीरो पहले होगा और वर्नियर स्केल का जीरो क्या होगा, बाद में होगा, ठीक है। सो ये हो गया हमारा Positive zero error. अब Negative zero error, तो Negative zero error क्या होगा, इसके just opposite. Negative zero error में यहाँ पे क्या था, जो वर्नियर स्केल का जीरो है वह मेन स्केल के जीरो के राइट साइड था इन केस ऑफ पॉजिटिव, लेकिन Negative zero error में वर्नियर स्केल का जीरो वह मेन स्केल के जीरो के लेफ्ट साइड होगा, यानी कि इसमें जो वर्नियर स्केल का जीरो होगा वह मेन स्केल के जीरो के पहले होगा, ठीक है। और उन दोनों के बीच के जो गैप है वो हमारे होंगे negative zero error. When the zero vernier scale is on the left side of zero of main scale is called negative zero error. इसे समझने के लिए इसका भी हम डायग्राम यहाँ ड्रा कर देते हैं ताकि आपको समझने में इजी हो। सो, हम यहाँ पे एक मेन स्केल ड्रा करते हैं।
ये हमारा मेन स्केल हो गया, ठीक है, और एक वर्नियर स्केल, ये हमारा वर्नियर स्केल हो गया, ठीक है। अब हम मेन स्केल का डिवीजन लेते हैं। मेन स्केल का जो जनरली लीस्ट काउंट होता है वह 0.1 cm होता है। In case of 95% cases में जो मेन स्केल का लीस्ट काउंट होता है वह 0.1 cm होता है और वर्नियर स्केल का 0.01 cm। ये 1 cm हो गया, 2 cm हो गया, 3 cm हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे इसका जीरो जो स्टार्ट हो रहा है वर्नियर स्केल का, ये ध्यान दीजिए, ये स्टार्ट हुआ कहाँ, देखिए पहले, जस्ट पहले, जस्ट जीरो ऑफ पहले, just zero of main scale, before main scale zero है ना, ये हो गया। सो ये हमारा हो गया Negative zero error, ये गैप हमारा क्या हो गया, Negative zero error, यानी कि जो वर्नियर स्केल का जीरो है क्या है, लेफ्ट साइड है, जीरो ऑफ मेन स्केल, ठीक है। सो ये हो गया Negative zero error. अब इसके लिए करेक्ट रीडिंग क्या होगा, तो करेक्ट रीडिंग इक्वल्स टू होता है total reading minus zero error. Correct reading equals to होता है total reading minus zero error, जहां पे टोटल रीडिंग क्या है, टोटल रीडिंग होता है M S R plus V S R, यानी कि एम एस आर। अब एम एस आर क्या है इसमें, एम एस आर क्या है, मेन स्केल रीडिंग, और वी एस आर क्या है, तो V S R vernier scale reading is equals to M S R plus V S R is equals to total reading. अब हमने ये देख लिया कि जीरो एरर क्या है और उसके टाइप्स क्या है, ठीक है। अब जीरो एरर को फाइंड कैसे करते हैं, इसके बारे में हम स्टडी करते हैं कि जीरो एरर को फाइंड कैसे करते हैं। सो जीरो एरर को फाइंड करने के लिए हम यहाँ फिर से एक मेन स्केल ड्रा करेंगे, ठीक है, और इसमें और एक वर्नियर स्केल ड्रा करेंगे और इसमें देखेंगे कि इसमें जीरो एरर कितना है। सो ये मेन स्केल, ठीक है, और ये वर्नियर स्केल, ठीक है। वर्नियर स्केल का लीस्ट काउंट होता है इन 95% केसेस में 0.01 cm, ठीक है। तो ये हमारा जीरो हो गया, ये डिवीजन हो गया मेन स्केल 0.1 cm, ये 1 cm, ठीक है, फिर 1.5 cm, फिर 2 cm, ये आगे तक जाएगा, लेकिन हमको जीरो पे मेनली फोकस करना। सो यहाँ पर फर्स्ट में निकाल रहे हैं Positive zero error, तो यहाँ क्या होगा, वर्नियर स्केल का रीडिंग स्टार्ट होगा zero of right side main scale की, यानी कि मेन स्केल के जीरो के बाद। तो ये जो हमारा गैप हो गया, ये हमारा हो गया Positive zero error, ठीक है। वर्नियर स्केल और मेन स्केल के जीरो के बीच का जो गैप है ये हो गया पॉजिटिव जीरो। अब ये कहाँ कौन साइड कर रहा है, देखिए जहां पे ये कोइंसाइड करेगा वर्नियर स्केल का जो डिवीजन मेन स्केल के डिवीजन से जहां पे कोइंसाइड करेगा उसकी काउंट को, वर्नियर स्केल के डिवीजन के काउंट को इनटू, उसकी काउंट को इनटू कर देंगे लीस्ट काउंट से, ठीक है, least count of vernier scale. और ये जो हमारा इन दोनों का इनटू होगा, इन दोनों का प्रोडक्ट होगा, ये होगा Positive zero error, ठीक है। सो इसको देखते हैं कि positive zero error. So positive zero error generally हम इसे कह सकते हैं कि positive zero error is equals to least count into coinciding division of vernier scale, कि वर्नियर स्केल का कितना डिवीजन कोइंसाइड करेगा मेन स्केल से, यानी कि कितना डिवीजन कोइंसाइड करने के बाद मेन स्केल से मेस जो करेगा वहीं से हमारा काउंट होगा। So least count, least count जो है वर्नियर स्केल का वह होता है zero point one C M, zero point zero one C M, ठीक है। सो हम लीस्ट काउंट का वैल्यू पुट करेंगे और देखेंगे कितना डिवीजन के बाद ये ये हमारा जीरो एरर हो गया। अब यहाँ से कितना डिवीजन बाद मेन स्केल से ये मैच कर रहा है, यानी कि कोइंसाइड कर रहा है, ठीक है। सो ये हम यहाँ पे zero point zero one least count का वैल्यू पुट कर दिया into into coinciding division of vernier scale. तो यहाँ पे देखते हैं कितना डिवीजन के बाद ये कोइंसाइड कर रहा है, ठीक है। सो जितना डिवीजन के बाद ये कोइंसाइड करेगा तो वही हमारा हो जाएगा least count into coinciding division of vernier scale. So यहाँ पे zero one two three four five, यानी कि फाइव डिवीजन में कोइंसाइड कर रहा है, तो यहाँ पे पुट कर देंगे zero point zero one into five. So positive zero error कितना आ गया, zero point zero five C M. ये होगा बिफोर Measurement, ये आपको हमेशा ध्यान रखना है कि ये होगा before measurement. So positive zero error कितना आ गया, zero point zero five C M. अब Negative zero error, तो Negative zero error उसी तरह least count into coinciding division of vernier scale. So least count zero point zero one put करेंगे। अब यहाँ पे coinciding division of vernier scale निकालने के लिए फिर से हम यहाँ पे एक यहाँ पे एक मेन स्केल ड्रा करते हैं और एक वर्नियर स्केल ड्रा करते हैं और दोनों में देखते हैं कि इसमें जीरो एरर कितना है। सो ये मेन स्केल, ये वर्नियर स्केल और मेन स्केल का ये डिवीजन हो गया, स्टार्ट zero, zero point five, one C M, फिर one point five C M, फिर टू सी एम, ठीक है। और वर्नियर स्केल यानी कि यहाँ पे Negative zero error निकाल रहे हैं। सो, हम यहाँ पे दिखा रहे हैं, आपको दिखा रहे हैं कि ये पहले स्टार्ट करना है, नेगेटिव जीरो यानी कि लेफ्ट साइड होगा वर्नियर स्केल का जीरो, ठीक है, ऑफ मेन स्केल जीरो से। अब और यहाँ पे जहां तक ये जाएगा फिर ये कोइंसाइड करेगा, कोइंसाइड आपका कितना डिवीजन में भी कर सकता है, ठीक है। उसमें जिस प्रकार इंस्ट्रूमेंट में आपके जिस प्रकार से जीरो एरर पाया गया है उस टाइप से आपका कोइंसाइडिंग डिवीजन होगा, ठीक है। सो यहाँ पे हम किसी एक में कोइंसाइड करवाते हैं, ये हमारा जीरो एरर हो गया, Negative zero error, ठीक है। अब Negative zero error कितना डिवीजन के बाद ये कोइंसाइड कर रहा है, ठीक है। सो हम इसको कोइंसाइड करवाते हैं, हम आपको कोइंसाइड करके दिखवा रहे हैं, ठीक है। और यही जो प्रोसेस होगा वह इंस्ट्रूमेंट में होगा, लेकिन जरूरी नहीं कि हम यहाँ पे जितना करवाए हैं उतना ही में कोइंसाइड करें, ठीक है। इंस्ट्रूमेंट आपका जैसा है वैसे होगा आपका। सो Negative zero error, तो वैल्यू पुट कर दिया zero point zero one into यहाँ पे फाइव के बाद कोइंसाइड किया, ठीक है। देखिए फाइव से मैच कर रहा है। वर्नियर स्केल का डिवीजन हमको काउंट करना है, तो one two three four five हमने, so zero point zero five C M ये हो गया Negative zero error, ठीक है। ये होगा बिफोर Measurement, ठीक है, इसको भी आप लोग लिख लें। सो बिफोर Measurement, अब जीरो पॉइंट जीरो फाइव हो गया Negative zero error, नेगेटिव है यानी कि यहाँ पे माइनस का चिन्ह होगा, माइनस हमने छोड़ दिया है। सो Negative zero error यहाँ पे माइनस का चिन्ह होगा, minus zero point zero five C M. So ये था हमारा zero error on vernier caliper. आज के वीडियो में इतना ही। For more update subscribe please. Thank for watching.